नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। अक्टूबर का महीना है, चार ग्रह परिवर्तन कर रहे हैं, तो देखेंगे समझेंगे क्या क्या होने वाला है। मकर राशि, मकर लग्न के लोग अक्टूबर का राशिफल है वो देख सकते हैं। बने रहेगा, जो बताऊंगा वो होकर ही रहने वाला है। पहले तो शुक्र का परिवर्तन होगा दो अक्टूबर को सिंह राशि में। तो चलिए पहले शुक्र को देखते हैं। शुक्र सितंबर कर्क में रहेंगे, आ जाएंगे सिंह राशि में। तो अभी तक शुक्र अभी तक शुक्र क्या परिणाम दे रहे थे? दो अक्टूबर को ये सिंह राशि में आएंगे। अभी तक शुक्र क्या कर रहे थे, क्या परिणाम दे रहे थे? पंचम घर के स्वामी शुक्र बने थे और दसवें घर के स्वामी बने थे, जो कि सब केंद्र में ही आए हैं और एवरेज है, ठीक ठाक कंडीशन में है। तो पंचम घर शुक्र के शुक्र के स्वामी हैं, तो मतलब आपकी सोच, आपकी बुद्धि में थोड़ा सा मतलब कि कुछ ऐसा विचार आया आया होगा कि देखिए पंचम घर के स्वामी सप्तम घर में, तो ऐसा विचार आया होगा कि एक जगह को छोड़ के दूसरे जगह जाएं। जॉब कर रहे होंगे तो जॉब चेंज करने का आपका मन किया होगा, जॉब छोड़ने का आपका मन किया होगा, या जैसे मान लीजिए कि आप किसी भी जगह हैं तो बिजनेस को बढ़ाने की कुछ आइडिया आपके मन में आया होगा। बहुत से लोग बिजनेस बढ़ाने के लिए आइडिया सोचते रहते हैं। तो आप शुक्र चूँकि क्रिएटिविटी का भी होता है, तो आपके माइंड में कुछ कंसेप्ट, कुछ आइडिया सितंबर के महीने में कुछ मन में आया होगा या चल रहा होगा। तो यही सब चीज़ें, मतलब एक चेंजिंग का आसार, चेंज करने का सोच आया, कुछ अच्छा करने का माइंड बना, चाहे वो जॉब चेंज करने का हो, चाहे वो बिजनेस को बढ़ाने का हो, कुछ भी हो, एक चेंजिंग सोच आप में डेवलप हुआ। और दसवें घर के स्वामी है तो काम को लेके ही हुआ होगा। अब अक्टूबर में आ जाएंगे, किस में आ जाएंगे?
अष्टम घर में आ जाएंगे। तो अष्टम घर में शुक्र का आना बहुत अच्छा नहीं मानते। तो अभी तक जो आप सोच रहे थे वो सोच क्या होगा, अब अष्टम घर में आएगा, मतलब डाउनफॉल जाएगा। तो अगर आपने कुछ सोचा, उसे कुछ अप्लाई किया तो वो सफल नहीं हुआ, वो सफल नहीं होगा। सितंबर के महीने में अगर आपने कुछ सोच सोचा, कुछ करने का प्लानिंग किया, कुछ माइंड में आपके आइडिया आया, तो वो नुकसान जाएगा, उसका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। वो अप्लाई करना भी नहीं है, उसे आप दिमाग से निकाल दीजिए, नहीं तो उसका रिजल्ट अष्टम घर में आने की वजह से उसका रिजल्ट बहुत बुरा होगा, नुकसान जाएगा, वो आपको बहुत दुख दे सकता है। तो कुछ भी जो भी दिमाग सितंबर में आपके मन में आया है, कुछ भी आया, कोई नया काम, कुछ भी नया चीज़, कुछ भी नया नहीं करना, नहीं तो आपको बहुत डाउनफॉल आ जाएगा। ये रहा शुक्र का, जो कि सितंबर के महीने में होंगे, अक्टूबर में सिंह राशि में आ जाएंगे, तो ये इंडिकेट कर रहा है। अब चूंकि बुध जो है एक अक्टूबर को भी गोचर करेंगे और, और उन्नीस अक्टूबर को भी करेंगे, तो बुध पे अभी नहीं जाएंगे। मंगल को आते हैं तीन अक्टूबर को चले जाएंगे तुला में, मंगल चले जाएंगे तुला में। अभी तक कन्या में थे, अच्छे कंडीशन में थे, चतुर्थ घर के स्वामी बने थे और आय के स्वामी बने थे। आय के स्वामी मंगल और अष्टम घर के स्वामी सूर्य। अष्टम घर का स्वामी और आय का स्वामी का संपर्क बन गया, मतलब जो आपका आय है, जहाँ से पैसा आ रहा है, उसको आप दूर सेट सेट करने का प्लानिंग कर रहे हैं। मतलब कि आप, हो सकता है कि जो भी आप जॉब भी कर रहे होंगे तो आप कुछ बाहर जाने का सोच रहे हैं, बाहर जाने का कुछ प्लानिंग कर रहे हैं, बाहर जाने का कुछ आपको ऑफर आया होगा, विदेश जाने का कुछ आपको अपॉर्चुनिटी मिला होगा। मतलब अब जो पैसा आपका आएगा ना वो विदेश से आएगा, तो हो सकता है कि आप विदेश यात्रा या बाहर के यात्रा करने का भी आपका चांसेस बने, क्योंकि अर्निंग जो है, पैसा जो है विदेश से ही दिख रहा है। तो सितंबर के महीने में ये संकेत हुआ होगा कि आपको विदेश से कुछ, बाहर से कुछ पैसा आपके पास आया होगा। सिंपल सा शब्द है, बाहर से कुछ पैसा डॉलर में आपके पास आया होगा। अब वही मंगल चले जाएंगे दसवें घर में, जो कि बहुत अच्छे कंडीशन में है, चौथे घर के स्वामी हैं, आय के स्वामी हैं। तो निश्चित तौर से ये आप मान लीजिए, इसे आप लिख लीजिए कि मकर राशि वाले अक्टूबर के महीने में आपको एक बहुत अच्छा पैसा का रास्ता खुलने वाला है। या तो अच्छी नौकरी मिले, या जो मन मुताबिक चीज़ें हैं जो आप सोच रहे हो और आप सोच भी रहे होंगे कि ये पैसा मेरे पास आ जाए, ये चीज़ें मेरे साथ हो जाए, ये हो जाता तो कितना अच्छा होता, वो हो गया। एक बड़ा अच्छा सा शुभ संकेत आने वाला है। मन का कोई चीज़ अगर नहीं हुआ है, वो मन का चीज़ अब आपके साथ होने वाला है, ठीक है, अच्छा होगा। अब सूर्य आ जाएंगे, सूर्य भी आ जाएंगे इसी में, मंगल है, मंगल यहाँ से यहाँ चले गए। अब आ जाएंगे सूर्य, सूर्य लेकिन आएंगे अठारह अक्टूबर को सूर्य आएंगे, तो अष्टम के स्वामी केंद्र में। तो आप जो दिक्कत में थे, जो परेशानियां में थे, जो मतलब जैसे कि बहुत से लोग ना आ, मन मुताबिक चीज़ों, मन मुताबिक जगह जाने का सोच रहे होंगे। सितंबर के महीने में आपका मन बना होगा कि मन मुताबिक, मतलब देखिए अभी क्या है कि दसम घर में चले जाएंगे तो आपको मन मुताबिक जगह ले जाने की प्लानिंग कर रहे हैं, तो आपके मन में ऐसा विचार आ रहा होगा कि मैं इस जगह जाऊं, वहाँ पे मन नहीं लग रहा है, मैं ऐसा करूं, मैं वैसा करूं, मैं वहाँ जाऊं तो अच्छा रहता, वहाँ के लिए बहुत टाइम से कोशिश भी कर रहे थे, नहीं हो पा, लेकिन अब आपका मन मुताबिक जगह आपका ट्रांसफ़र होगा, मन मुताबिक जगह आप चले जाओगे, ठीक है। कमेंट करके बताइएगा कि आपके साथ कुछ मन मुताबिक जगह जाने का प्रयास कर रहे हो कि नहीं, ऐसा चल रहा था कि नहीं आपके साथ, और हुआ कि नहीं, ये भी कमेंट करके आप बताइएगा। तो ये सूर्य का, अब देखिए जो बुध का बोला था मैंने, बुध जैसे कि एक अक्टूबर को कन्या में जाएंगे तो सूर्य के साथ है, तो बुध सूर्य का अच्छा संकेत है, तो आ, कुछ रुका हुआ काम आपका बन जाएगा, जो काम अभी तक नहीं बना था वो काम बनेगा। लेकिन अठारह अक्टूबर तक बुध आ जा रहे हैं दसवें घर में, तो आय को लेके और चूँकि अष्टम घर का संबंध बन गया, छठे घर का संबंध बन गया, तो कुछ आप अठारह तारीख के बाद किसी को पैसा दोगे, कुछ पैसा इन्वेस्ट करोगे अठारह तारीख के बाद से, वो आपका नुकसान जाएगा। तो अठारह तारीख के बाद से आप कहीं पे भी कुछ भी इन्वेस्टमेंट मत करना, नहीं तो वो नुकसान ही जाएगा जाएगा जाएगा, ऐसे पूरे चांसेस दिखाई दे रहा है। तो अक्टूबर ध्यान रखना, कहीं पे भी कुछ भी आपको इन्वेस्ट नहीं करना, नहीं तो नुकसान जाएगा अठारह अक्टूबर के बाद से, क्योंकि सूर्य बुध सूर्य सब इसी में आ रहा है। तो इस बात का आप ध्यान जरूर रखिएगा, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा। ठीक है, बाकी आपके कुंडली में ग्रह गोचर कैसे हैं, कहाँ पे कुंडली बैठा है, कहाँ पे कौन से ग्रह बैठे हैं, उस पर भी डिपेंड करता है। तो दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करके कुछ चार्जेस पे करके आप मेरे से बात कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।